हेलो एवरीवन तो दोस्तों ये वीडियो आप एंड तक देखना, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो में। तो हुआ क्या, रिसेंटली मेरा एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड है, उसने जो जिस कंपनी में वो पहले काम कर रहा था वहाँ पर वो बेंच पर आ गया था। तो हुआ ये कि उसको तुरंत ही एक बहुत बड़ी एमएनसी से ऑफर मिल गया। सो कंपनी का नाम मैं आपको आगे बताऊंगा, वीडियो में बने रहो। तो जैसे ही उसको ऑफर लेटर मिला तो नई कंपनी की जो एचआर है उसने मेरे फ्रेंड को कॉल करा और बोला कि देखो भाई ऐसा है, आप ना एक वीक के अंदर अंदर पुरानी वाली कंपनी से रिलीज़ ले लो, ताकि हम आपको एक वीक के अंदर ही नई कंपनी में ज्वाइन भी करा देंगे। तो मेरा दोस्त बड़ा खुश हुआ क्योंकि उसको जो पैकेज भी मिल रहा था वो भी बहुत अच्छा था। तो तीस तीस लाख का पैकेज उसको आराम से मिल रहा था। तो उसने ऐसा ही करा, पुरानी वाली कंपनी से एक वीक के अंदर अंदर उसने रिलीज़ ले लिया क्योंकि वो बेंच पर था, तो कंपनी ने आसानी से उसको दे भी दिया। तो यहाँ तक तो चीज़ें बहुत ही स्मूथ जा रही थी। बट हुआ क्या, जैसे ही नई वाली कंपनी में ज्वाइनिंग करने की बात आई, एचआर ने उसके साथ बहुत बड़ा गेम खेल दिया। एचआर ने उसको कॉल करके बोला कि भाई देखो ऐसा है, जब तक आपका बैकग्राउंड वेरिफिकेशन पूरा नहीं होगा हमारी कंपनी का, हम आपको ज्वाइनिंग नहीं करा पाएंगे। तो अब आप मुझे बताओ कि यहाँ पे कितनी बड़ी कितनी गलत बात है एचआर की। पहले एचआर ने ये सब चीज़ें नहीं बताई मेरे दोस्त को, वो बाद में ये बोल रही है कि मतलब जब तक बैकग्राउंड वेरिफिकेशन नहीं होगा हम आपको ज्वाइन नहीं करा पाएंगे। तो इससे हुआ क्या, जो मेरा दोस्त है उसके पास आज के टाइम में एक भी ऑफर लेटर नहीं है, क्योंकि जॉब मार्केट बहुत ही ख़राब है और लोगों को आसानी से जॉब भी नहीं मिल रही है। और साथ ही साथ उसका एक महीने का गैप भी हो गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो एचआर है नई कंपनी की, ना तो वो उसका फ़ोन पिक करती है और ना ही उसका ईमेल पर रिप्लाई भी देती है, जिसकी वजह से मेरा जो फ्रेंड है वो बहुत ही फ्रस्ट्रेटेड है। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है, मेरा ये कहना है कि अगर आपके पास भी कोई इस टाइप का प्रपोजल आता है दूसरी कंपनी से और आपको भी एचआर ये बोलती है कि आप एक वीक के अंदर हमारी कंपनी ज्वाइन कर लो, आपको इतना पैकेज भी मिल जाएगा, मान लो, आपको एचआर से ये पूछना है कि क्या बिना बैकग्राउंड वेरिफिकेशन के मैं आपकी कंपनी ज्वाइन कर पाऊंगा? ऐसा तो नहीं होगा कि बैकग्राउंड वेरिफिकेशन दो महीने बाद होगा और मैं अभी रिजाइन रिलीज लेके बैठ जाऊं, फिर दो महीने में खाली बैठा रहूँ, ऐसा तो नहीं होगा। तो हो सकता है एचआर आपको ये भी बोले कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, बट मैं आपको ये बोलूँगा आप हर एक चीज़ को ईमेल में रिटर्न में लेना, तब जाके आप तब जाके आप इमीडिएट रिलीज लेना पिछली वाली कंपनी से, ओके। क्योंकि फ़ायदा, क्योंकि हो सकता है कल को एचआर अपनी बात से पलट जाए एक हफ्ते बाद कि मैंने ऐसा बोला था बट अभी ऐसा नहीं हो पाएगा। अगर आपके पास चीज़ें रिटर्न में रहेंगी तो कल को अगर आपके साथ कोई बुरा भी करता है, कोई गलत भी करता है, तो आप उन लोगों के खिलाफ लीगल एक्शन भी ले सकते हो। सो, मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस टाइप की गलती कभी नहीं करोगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मुझे फॉलो करें और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.